नमस्कार, स्वागत है आपका Aaryaa News में। मैं हूं आपके साथ सुमन पाल। पीएम मोदी के पंजाब दौरे की वजह से ही मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह Channi ही हेलिकॉप्टर को इजाजत नहीं मिलने से विवाद छिड़ गया है। Channi ने कहा है कि फिरोजपुर में ही किसानों पर लाठियां नहीं चलाने के कारण मुझे रोकने की कोशिश हो रही है। और वहीं केजरीवाल पर हमला करते हुए Channi ने उन्हें झूठा मक्कार बताते हुए दावा किया कि केजरीवाल अपने मुख्यमंत्री उम्मीदवार भगवंत मान को हराना चाहते हैं। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की रैली के बाद ही जालंधर में ही मुख्यमंत्री Channi ने कहा कि आज मुझे उड़ने से रोक दिया गया, पूरे दिन मुझे प्रचार नहीं करने दिया गया क्योंकि प्रधानमंत्री का कार्यक्रम था। क्या मैं आतंकवादी हूं? अगर मैं फिरोजपुर में ही किसानों पर लाठी चला देता तो सब ठीक रहता। प्रधानमंत्री ने खुद 2014 का जिक्र किया जब उन्हें इजाजत नहीं दी गई थी। ये सब मुझे रोकने के लिए किया जा रहा है। और कैप्टन के हवाले से कांग्रेस पर पीएम के हमले पर Channi ने कहा कि अमरिंदर सिंह को पंजाब के लोगों के हिसाब से चलना चाहिए था। उन्होंने लोगों से काम नहीं किए और वादे पूरे नहीं किए हैं। हमेशा बीजेपी अकाली से मिलकर रहे और इसलिए नुकसान हुआ। रेत माफिया के आरोपों पर Channi ने कहा कि ये झूठे आरोप लगाते हैं और बाद में ही माफी मांगते हैं, ये मक्कार लोग हैं। और राज्यपाल को भी शिकायत दी जिसमें आरोप झूठे पाए गए। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ही पंजाब में सोमवार को अपनी पहली रैली की और उन्होंने जालंधर में एक जनसभा को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि पंजाब की धरती के साथ ही मेरा बहुत जुड़ाव रहा है और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि रैली को संबोधित करते हुए पीएम ने साफ तौर पर कहा कि गुरुओं और पीरों, फकीरों और महान क्रांतिकारियों और जनरलों की धरती पर ही आना अपने आप में बहुत बड़ा सुख है और मैं सभी गुरुओं को प्रणाम करते हुए जालंधर की धरती से शक्तिपीठ देवी तालाब की देवी माता त्रिपुर मालिनी को ही श्रद्धापूर्वक नमन करता हूं। रैली के दौरान ही पीएम मोदी ने पंजाब की सरकार और पुलिस पर बड़ा आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि आज मेरी इच्छा थी कि देवी जी के चरणों में जाकर नमन करूं, उनका आशीर्वाद लूं, लेकिन यहाँ के प्रशासन और पुलिस ने हाथ खड़े कर दिए। उन्होंने कहा कि हम व्यवस्था नहीं कर पाएंगे और आप हेलिकॉप्टर से ही चले जाइए। अब ये हाल है सरकार के यहाँ। पीएम मोदी ने कहा कि लेकिन मैं माँ के पास दोबारा जरूर आऊंगा और माँ के चरणों में सिर झुका कर रहूंगा। और इसके साथ ही पीएम ने इस दौरान कांग्रेस पर भी जमकर निशाना किया है और इसके साथ ही उन्होंने कहा कि हमारे गुरुओं ने, संतों ने कहा है कि पाप का घड़ा जब भरता है तो फूटता भी है। कांग्रेस को उसके कर्मों की सजा मिल रही है और आप देखिए आज कांग्रेस पार्टी की क्या गति है और आज उनकी अपनी ही पार्टी बिखर रही है और कांग्रेस के ही लोग अपने नेताओं की सारी पोल पट्टी खोल रहे हैं।
तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव के सर्जिकल स्ट्राइक के सबूत मांगे जाने पर सियासी घमासान जो है वो छिड़ गया है। बीजेपी ने ही तेलंगाना के मुख्यमंत्री पर हमला बोला है और केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने ही पलटवार करते हुए केसीआर से कहा कि अगर पूछना ही है तो पाकिस्तान से पूछिए। सर्जिकल स्ट्राइक के बाद पाकिस्तान का दर्द सुनने के लिए आपसे और आपके सहयोगी से बेहतर कौन होगा। वहीं केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने भी केसीआर को पर निशाना किया है और उन्होंने कहा कि तेलंगाना के ही मुख्यमंत्री गुस्से में हैं और डरे हुए हैं। हुजूराबाद में भी हुई सर्जिकल स्ट्राइक के बाद हुजूर के बोल भी बिगड़ते हुए नजर आ रहे हैं। अगर एक चुनाव में ही हार के बाद ये स्थिति है तो ये दर्शाता है कि तेलंगाना में केसीआर और टीआरएस की जमीन खिसक रही है। उन्होंने आगे कहा कि कांग्रेस और टीआरएस के नहीं बयान पाकिस्तान जैसे हैं। जब भी चुनाव आते हैं वे नए एक्सपेरिमेंट करते हैं, चाहे वो हिजाब हो या फिर सर्जिकल स्ट्राइक। वे बीजेपी के साथ विकास को लेकर मुकाबला नहीं कर सकते। सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल उठाना केसीआर की सोच को दर्शाता है।